हेलो दोस्तों, वेलकम टू यूनिक ओलने गुरू चैनल, MS वर्ड की इस क्लास में आप साथी का स्वागत है, देखें दोस्तों, MS वर्ड एक प्रोफेशनल लुकिंग डॉकिंग डॉकिमेंट है, जो कि लेटर, रिपोर्ट, न्यूस पेपर, ये सब प्रेजन्ट करने में ए MS Office का काम करते समय, या जब भी आप MS Office ओपन करते हैं, तो उसमें दिखने वाली चीज़ों को हम लोग क्या कहते हैं, कम्प्यूटर की भासा में, और जन्रली भी ठीक है, देखें दोस्तों, ये ऊपर जो चीज़ें आपको दिख रही है, ये, इन्हें हम क्या कहते हैं, Qwik Access Two-Bar, क्या कहते हैं दोस्तों खwik Access Two-Bar, इन्हें हम Quick Access करते हैं, ठीक है, यह जो आपको दिख रहा है, document one word, इसको हम लोग क्या कहते हैं, दोस्तों टाइटेल बार, ठीक है, यहा रहता है, यहाँ पे आप जो भी work करेंगे, उसका टाइटल देएंगे, वो टाइटो आ क्या है program window control minimize restore या maximize और close ठीक है दोस्तों यह क्या है आपके program window control यह आपका है tell me box इसको आप बताइए कि आपको क्या काम करना देखिए यहां लिखा भी यह tell me what you want to do ठीक है दोस्तों आपका यह जो है यह है file tab यह home tab यह insult tab यह design tab अलग-अलग इन सब को क्या कहते हैं हम लोग tab कहते हैं और एक साथ क्या कहते हैं इनको एक साथ पूरा help तक हम क्या कहते हैं इसको हम लोग कहते हैं ribbon क्या कहते हैं एक साथ ribbon अलग-अलग tab ठीक है दोस्तों ये हो गया आपका document area काम करने वाला area ये हो गया आपका जैसे मान ल ग्रूप कहते हैं अलग-अलग क्या कहते हैं और अलग-अलग क्या कहते है कमांड ठीक है दोस्तों एक साथ तेसे कहेंगे तो हम कहेंगे font group, home tab के font group में, ठीक है, पर home tab के font group में bold command, तो यह अलग-अलग command हो गया, एक साथ group हो गया, यह पूरा एक साथ ribbon हो गया, अलग-अलग tab हो गया, ठीक है दोस्तों, file tab हो गया, यह आपका ruler हो गया, ठीक है, यह margin निर्धारित करता है, इसको कहते हैं, dialogue box launcher, ठीक है, ये दोस्तों हो गया scroll bar ये scroll करता है document उपर नीचे ठीक है ये है zoomer आपका slide zoomer ये zoom करता है आपका document को जितना भी आप चाहें उतना zoom कर सकते हैं ठीक है ये है world view ये आपका हो जाता है read mode में इसमें आप कुछ भी edit नहीं कर सकते ये print layout हो जाता है इसमें आप लिख सकते हैं और ये web layout मतलब जो net page का layout होता है ये वो हो जाता है ठीक है ये status bar है आपका पूरा ठीक है दोस्तों आज के लिए इतना ही thank you very much और आप लोगों को introduction of world समझ में आ गया होका thank you very much